ओम शांति। आज 18 जुलाई 2023 है। प्यारे बाबा ने हम बच्चों को कहा है कि हमें बुद्धि से सब कुछ सरेंडर करना है, ट्रस्टी होकर चलना है और श्रीमत के प्रमाण अपने हर कार्य को करना है। बाबा ने आज हम बच्चों को वरदान दिया, समाने और समेटने की शक्ति द्वारा एकाग्रता का अनुभव करने वाले सार स्वरूप भव। यदि हम अपनी इसेंसफुल स्टेट, ओरिजिनल स्टेट, सार स्वरूप स्टेट का अनुभव करना चाहते हैं तो फिर हमें अपने अंदर एकाग्रता की शक्ति को बढ़ाना होगा। अगर हमारा मन बुद्धि भटकता है, हलचल में रहता है, तो कभी भी हम अपने सार स्वरूप को अनुभव नहीं कर सकते। और एकाग्रता की शक्ति बढ़े, उसके लिए बाबा ने हमें दो शक्तियों को अपने जीवन में धारण करने के लिए कहा है। एक है समाने की शक्ति और दूसरी है समेटने की शक्ति। जो कुछ भी हम देखते हैं, सुनते हैं, उसे अगर हम बार बार याद करते हैं, वर्णन करते हैं, उसके अंदर बह जाते हैं, तो फिर हमारी एकाग्रता तो भंग हो ही जाती है। तो जितना जितना हम बातों को फुल स्टॉप लगाकर समा लेते हैं और बुद्धि को समेट लेते हैं व्यर्थ से, उतना हम सार रूप का अनुभव करते हैं। हमारा सार रूप भी बिंदु है, हमारे परमपिता परमात्मा का भी रूप बिंदु है। और बाबा ने हमें जो अपना संसार बनाने के लिए कहा है वो है बिंदु रूप स्थिति में बिंदु बाबा को याद कर एक बाबा में सब संबंध संपत्ति का अनुभव करना। तो जितना जितना हम अपने ओरिजिनल आत्मिक अभ्यास में रहेंगे, उतना देह देह के पदार्थों के विस्तार से हम अपनी बुद्धि को समेट सकते हैं और एकाग्र बुद्धि एक सेकंड में जिस स्थिति का अनुभव करना चाहे कर सकती है। तो हम आज इस अभ्यास का ज़रूर इस पर अटेंशन रखें और प्रैक्टिस करें। ओम शांति।